तो ये गाइस वेलिकम टू माई यूटूब चैनल नितिन कुमार ब्लॉग तो आचुके हैं फिर से एक नए ब्लॉग में तो अभी मैं हूँ अपनी दूसरी वाली दुकान पर जो कि मेरी दूसरी वाली दुकान है जूत चपली उस पर हूँ जो कि आप देखी सकते हैं कुछ ऐसी दुकान है मेरी जूत चपली दूसरी वाली दुकान है तो गाइस इस पर जो कि है मेरे पिताजी बैठते हैं मैं नहीं बैठता हूँ तो मैंने सुचा यार यहीं से ब्लॉग चालू करनू जो कि आपको दूसरी वाली दुकान भी आज दिखा दूँगा मैंने अभी त दुकान भी बढ़ा दिये और मैं अभी आया था रूम पर जो कि मेरे दुकान की ऊपर ही एक रूम बना हुआ है मैं वहाँ पर आया था फ्रेस होने के लिए तो मैंने सुचा आपको रूम ही दिखा दिया जाए कैसा रूम है तो चलो मैं आपको रूम देखाता हूँ रूम कुछ मलब जूता से पली उसमें जो सामान आता है वो पल नहीं है और उपर है गाइस लेटरिंग तो इतना ही कुछ है छोटी से रूम में तो चलो अब घर पे चलते हैं और यहां भूम की बहुत तीच लग वही है तो घर पे जाके खाना खाएंगे तो चलो घर पे चलते ह तो फाईनली üzerine गडर पे आजपे का ने गए और खाने में देखिक हमाई ममी ने बनाया है कई आए पॉकोड़े बना है हमारे लिए और मॉमोष पोओ ए असके बाल बनेगी चाई ए जले बनाए छाले के बाल मजाई कोड़ा है थो यू cynical कि खाना मिलए खाने कि यूझिछ बना थे तो मॉमोष बनाव और गाना से बैको डोड़े सिकाएं और भूमोस बनें चटनी बनें तो भाइस हमारे सब लोगों नगा खाईगें विभगों अधान खाते हैं और बालुसाही बनाई है जब अधाना तो बीदिवाली पर एच्छा ने साथ वने पर घह सार ने बने ते हमारे जाएं मम्मी कह रही है बालू शाई पकोड़े तमोसे टिक की बटूरे सब इनोंने आज ही बना डाला तो चलो यार पकोड़े बनने के बाद पकोड़े खाता हूं तो अभी है फ्रीज में सौंस और है इसमें दूद दूद की थेली अध्राग प्याज सब चीज है और यहां ब्रेट का पेकट और मम्मी ब्रेट पकोड़े ना बना दो ब्रेट पकोड़े अम्मी पकोड़े दिखाओ कैसे बने है आली प्याज तमाका वह आली मेरे चो प्याज के पकोड़े बने हैं बहुत मस्ती एक नमबर पकोड़े बनाएं आज तुमने एक नमबर तो बहुत ज्यादा अच्छी थे पकोड़े और चाएं खाके मजा आ गया तो चलो हम एडिटिंग करते हैं आपको अच्छा लागा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट से राएं चैनल को दस्क्राइब कर देना मिलते है नेक्ट व्लाग में तब तक के लिए बाई